कि अपर्चुला की कटिंग लेकर लगाई थी क्योंकि यह सरदियों में इस बोटल में ही बचा करके रखी थी कटिंग सभी मैंने हटा दी थी तो इसी में जो कटिंग लगाई थी 15 दिन पहले वह मैं आपको दिखाती हूं किस तरीके से यह चल गई है देखिये अच्छे से ग यह कैसे लगाई थी और गर्मियों का कितना बैस्ट प्लांट है कितनी ही धूप लुए चलती रहती है तो इसका फूल तो बिल्कुल वी सोकता नहीं और ज्यादा जितनी तेज धूप होती है उतने ही इसके फ्लावर्स बड़े-बड़े साइज में खिलते हैं तो इसको गु बिच्छु घास बोलते हैं तो काफी सारे नाम है इसके और समर का जो है बैस्ट प्लांट है इसको पूरा दिन की धूप जो है आप देंगे ना जितनी उतने ही इसके फ्लावर्स जादाएंगे तो इसमें से भी कटिंग लेकर करके आम और लगा सकते हैं ताकि और भी गना लाग लाज़ जाएंगे में बिचिता आथे किilarboys से बीसटने न में प्लांटर में किसे भी लगा देजिए थोड़ी मिट्टी में आसानी से चल जाते हैं पॉट तो दिखता ही नहीं खूबसूरत लेनिंची जरूरत ही नहीं है क्योंकि पूर दिकता ही नहीं कुछ दिन ब में 3-4 तक खेले रही ही जब बूलfight हुआ कि तो आप में रही हुआ है बमस्क्पल तो की ओल works जया से तो पाफि कर पाफिक रहे हैं तो गपलके ही वलंगास तहहीं तो गदोisia है जैसे है थी नीर बस है कैसे लगाई थी चलिए लगाते हैं कुटिंग वाइट पिंक और डबर शेड तीन कलर के फ्लावर्स में है और जब खिलेंगे बहुत ही सुंदर लगेंगे जब भर बर कर इस पर फूल आएंगे तो देखिए कितने सुंदर जो हैं यह प्लांट लगते हैं बहुत है इसको बिच्छु घास भी बोलते हैं और अकलक भी बोलते हैं गुल्द फैरी भी बोलते हैं इसके कही नाम है तो चलिए जैसे हमने यह कटिंग लगाई थी 15 दिन पहले तो इसी तरीके से मैं आपको कटि रहा है तरह केज़़ा नहNews नहीं रहरे हो यह मैं तरह की कटिंग लेकर दंडी वागर अगारा सी चोटी चोटी सी और तीफ की कटिंग इसी कटिंग इसी तरीके से लगाती हूं मिट्टी लेकर पाने डाल करके और कटिंग को कर देती हूं बड़ी असानी से वह मिट्टी उसको पकड़ लेती हैं तो देखे यह भी घणी हो जाएगी और भी ज़्यादा और यह प्लान दें के सर्दियों में भी तुलसी शामा जल्दी से पत्ते नहीं सूकते सामा तुलसी जी के तो मैं इनको यहां से अटा करके दूसरे प्लांटर में लगा दूंगी तो देखे आमने किस तरीके से कटिंग लाई इसी तरीके से लगाती हूं मैं यह पूरा बर जाएगा तूटा हूँ कुछ नहीं दीकेगा तो तैं